अपने हेल्थ की चिंता भला किसे नहीं होती। हर कोई खुद को फिट और परफेक्ट बनाए रखना चाहता है, जिसके लिए लोग जमकर मेहनत भी करते हैं। जिम, योगा, साइकिलिंग जैसे फिजिकल वर्क के अलावा खान पान का भी काफ़ी खास ध्यान रखते हैं। लेकिन खान पान के मामले में हम में से लगभग 80 परसेंट लोग गलती करते हैं। खुद को स्वस्थ रखने की फिराक में ऐसी चीज़ों का सेवन धड़ल्ले से करते रहते हैं जिसके अनेकों फायदे बताए जाते हैं। लेकिन हम इस बात की जानकारी जुटाने की कोशिश कतई नहीं करते कि जिन हेल्दी चीज़ों का सेवन आप खुद को स्वस्थ रखने के लिए बिंदास होकर कर रहे हैं, वो आहार आपके लिए किस हद तक जानलेवा साबित हो सकता है। ऐसे ही हेल्दी चीज़ों में शामिल है स्प्राउट्स, यानी अंकुरित अनाज, जिसे खाने की सलाह डॉक्टर भी देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये अंकुरित अनाज आपके स्वास्थ्य को हानि भी पहुंचा सकता है? इसके अनेकों एग्जाम्पल हैं कि किस तरह स्प्राउट्स खाने से लोग बीमार पड़े। यस फ्रेंड्स, ये जानकारी हर किसी के लिए काफ़ी ज़रूरी है कि स्प्राउट्स खाना हेल्थ के लिए जितना लाभदायक है उतना ही हानिकारक भी है। मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि स्प्राउट्स खाने का सही तरीका क्या है और किस तरह ये आपके हेल्थ के लिए जानलेवा है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अंकुरित अनाज के आपने अनेकों फायदे सुने होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके नुकसान क्या और क्यों हैं? क्या आप जानते हैं कि सभी के सभी स्प्राउट्स पचने में भारी है? सिंपल सी बात है कि कच्चे अनाज को पचाना हर किसी के बस की बात तो हो ही नहीं सकती। आप खुद ही सोचिए ना कि दिन भर एसी में बैठकर कंप्यूटर और लैपटॉप पर काम करने वाले लोग, जो कि फिजिकल वर्क के नाम पर सिर्फ जिम और योगा जैसे एक्टिविटीज़ करते हों, उनका पाचन शक्ति भला कितना मजबूत रहेगा। यकीनन ऐसे लोगों के लिए कच्चे अनाज को पचाना तो आसान नहीं ही होगा। हाँ, जो लोग दिन भर खेतों में कुदाल चलाते हों, रोड पर पत्थर तोड़ते हों, ऐसे लोग कच्चे अनाज को आसानी से पचा लेते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन ये सच है कि स्प्राउट्स पेट में पित्त, गैस और जलन की समस्या को बढ़ाने में हेल्प करता है। अब आप सोचेंगे कि मैं ये किस तरह के बकवास कर रही हूँ, स्प्राउट्स भला कैसे किसी को नुकसान पहुँचा सकता है। लगभग 5000 साल पुराने आयुर्वेद में क्या इसके फ़ायदों के बारे में गलत जानकारी दी गई है? यकीनन गलत जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन दोस्तों इसका गलत तरीके से सेवन अवश्य हानिकारक है। तो चलिए पहले ये जानते हैं कि आखिर स्प्राउट्स आपके लिए हानिकारक क्यों और कैसे है। एक्चुअली होता ये है कि जब कोई अनाज सड़ने लगती है तो उसमें अंकुर आने लगता है। एग्जाम्पल के तौर पर प्याज को देख लीजिए, जिसमें जितना बड़ा अंकुर रहेगा उसे काटने पर उतनी ही ज़्यादा स्मेल यानी बदबू आएगी। ठीक उसी तरह दूसरे अंकुरित अनाजों के साथ भी होता है। मॉडर्न साइंस का कहना है कि स्प्राउट्स के अंकुरित होते समय इसमें रहने वाली नमी से साल्मोनेला, ई कोलाई और लिस्टेरिया जैसे बैक्टीरिया पैदा हो सकते हैं, जो आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह साबित होता है। इन बैक्टीरियाओं की वजह से कई बीमारियां पैदा होने लग जाती हैं, जिनमें साल्मोनेला टाइफाई नाम का बैक्टीरिया आपको टाइफाइड का मरीज बना सकता है, जबकि लिस्टेरिया आपके किडनी को ख़राब कर उससे जुड़े कई और बीमारियां दे सकता है। वहीं ई कोलाई वायरस आपके शरीर में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का कारण बन सकता है। इतना ही नहीं, ये अंकुरित अनाज आपको दस्त और फूड पॉइजनिंग का शिकार भी बना सकता है। इसलिए हर किसी को इस बात की जानकारी अवश्य होनी चाहिए कि आखिर अंकुरित अनाज का सही तरीके से सेवन कैसे करें, जिससे आपको बिना किसी नुकसान के इसके फ़ायदे ही फ़ायदे मिले। तो चलिए जानते हैं अंकुरित अनाज यानी स्प्राउट्स के सेवन का क्या है सही तरीका। जब कभी भी खाना हो स्प्राउट्स, उस मूंग, चना या किसी भी तरह के दाल को रात को भिगाकर और उसे अगले दिन ब्रेकफास्ट में खाएं। सुबह को खाने से आपको इसका ज़्यादा फायदा मिलेगा। ध्यान रखें कि कई दिनों तक भिगा कर रखे हुए अंकुरित अनाज को गलती से भी ना खाएं। जितना कम अंकुर रहे आपके हेल्थ के लिए उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा। कच्चा खाने की बजाय उसे गर्म पानी में नमक मिलाकर अच्छे से साफ कर खाएं। अगर आप इसे बॉयल कर खाते हैं तो बॉयल ना करें, क्योंकि बॉयल करने से इसमें मौजूद प्रोटीन ख़त्म हो जाते हैं और सिर्फ फाइबर बचता है। इसलिए इसे उबालें नहीं, बल्कि गर्म पानी में नमक मिलाकर अच्छे से धो लें या फिर उसे थोड़ा सा घी या तेल में फ्राई कर लें। इससे होगा ये कि उसके अंदर मौजूद बैक्टीरिया ख़त्म हो जाएंगे, जो आपके हेल्थ को हानि नहीं पहुंचा पाएगा। ज़्यादा मात्रा में ना खाएं। स्प्राउट्स को अधिक मात्रा में सेवन करने से गैस की समस्या उत्पन्न होती है। लिवर पर इसका बुरा असर पड़ता है, क्योंकि लिवर पर एक्स्ट्रा जोर पड़ने लगता है। चूँकि अंकुरित अनाज में प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसका ओवरडोज आपको हानि भी पहुंचा सकता है। इसलिए इसका सेवन एक छोटी कटोरी भर से ज़्यादा ना करें। दोस्तों, आज से बल्कि अभी से इस बात को गांठ बांध लें कि एक दिन से ज़्यादा पुराना अंकुरित अनाज नहीं खाएंगे और उसे कच्चा कभी नहीं खाएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक कर दें। कमेंट कर कुछ बताना चाहें तो कमेंट भी कर सकते हैं और इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।